जै माकाल मेरा नम समराठ है और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल आदित्ति पूरम तो देखिए आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं हाल ही में बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहने वाले रोग डेंगू के बारे में तो देखिए डेंगू जो है बहुत ही खदरनाक रोग तो नहीं है लेकिन इस रोग में भी आपको सतर कढ़ने की आवशकता है डेंगू होने का कारण क्या है कि आस पास यदि आपके पानी का जमजमा होता है ठीक है यदि पानी का ठरहा होता है तो ऐसे सिच्योशन में जो है अच्छे पानी में यहनी करता है साब पानी में भी टेंगू हो जाता है दे Central यह समझने वाली बात या कि साब पानी और गंदे पानी में अंतर किया जैसे ना ले का पानी है वह गंदा पानी है तो उसमें तो डेंगु होना शुक्षमजीब का होना या किसी भी मच्छर का होना सभाभी है उसमें कोई बड़ी बात नहीं है साप पानी से मतलब oppress १्य पिने वाला पॉनी गिलास रखें उसमें डेंगु हो जाएगा ठीक डेंगु होने का मतलब है जैसे कि कहीं हमारे छट पे पानी ठहर रहा है या बालकोनी में या किसी भी जिगा बात्रूम के साइड जो है पानी जो है लंबे समय तक ठहर रहा है और घर से हम 5 दिन 10 दिन बाहर है वो पानी क्या हो रहा है कि एक जिगा जमा हुआ है और किसी भी चीज को यदि हम छोड़ तो एक सप्यव कि इसमें को है नौर्मल पानी में इतना फिचर नहीं रहता है वो क्या होगा चाहर दिन पानी थाड़ा हुआ है तो उसमें भी खिटानू हो जाएंगे यानि कि मच्छर हो जाएगी और इस तरह के जो है साप पानी में भी मच्छर पनपते हैं तो इसलिए जो है सबसे ज़्यादा कहा जाता है कि साप पानी भी उसका जम जमाव नहीं होना चाहिए तो सबसे पहला जो है डेंगों का उप्चाड यही ह जो है कि आप अपने आसपास सफाई बनाए रखें और पानी का जम जमाव नहीं करें गंदगी से बचें अपने चारो और रात में सोते समें मच्छर दानी का पड़ियोग करें घर के घिरकियों में जो है जालीदार परदा डालें जिससे की बाहर से मच्छर जो है अंदर यह होता है इसका नाम है इनडी इंडी मुच्छर होता है जिसके कारने से लड़की सब लड़की सब करते हैं तो यह मच्छर यह मादा होता हुआ झीक है यह उसको नहीं है यह नहीं किसी महारा आस bestis है यह जो है इंटेंसली जो है क्या करता है कि देंगों को फैलाता है तो इंडी स्रेणी में जो है इस तरह के चार मच्छर पाए जाते हैं कि इतने मच्छर पाए जाते हैं चार मच्छर ठीक है इस जिप वाहक होते हैं और इसके काटने से जो है देखे सभी प्रकार के जितने भी ये इंडीज मच्छर है उसके काटने से डेंगू नहीं होगा ठीक है ये बात आपके माइंड से सबसे पहले अटा दिए कोई भी मच्छर काटेगा आपको डेंगू हो जाएगा ठीक है ऐसा भी सिच सरीर में इंसाइट होगा ठीक है हाथ में यह जहां भी और का गाटेगा उए इसके बॉड़ी में जो भी यह वायरस अपके शरीर में छोड़ेगा और छोड़ने के बाद संभावना संभावना कि आपको डेंगू हो जाए ठीक है बहुत रेयर केसे में यह संभावना वथा बनती है इसा 走ता है आपके सरीर में इम्ध होता बहुत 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 बहुKA होता हुआ कोमहन सरीर में आपके इम्मुनिटी आपके सरीर में इंसर्ट कर दे रहा है एक सरीर काट रहा है आपको डेंगो नहीं हो रहा है और प्रचूर मात्रा में या जितना जरूर है कि आपके सरी में वाइरस नहीं डाल पा रहा है जिसके कारण भी काटने के बाद भी आपको डिंगो नहीं हो रहा inhale अब देखें यह करते जाता है जोड़ों में तकलीफ हो जाती है तेज ूँまあ आंटीज बुखार हो जाते हैं तमाम तरह के धेर्व कर के से डिस्कस कर लेते हैं तो यहीे व Mountains मच्छन夏 जो कि आपको अश्पर्स करती हैं से और को यह मादा इंडीज मच्छछ है यह कौन सा मच्छर ही मादा इंडीज मच्छ मक्षर के काटने से रोग हो जाता है इसके जरता का वायुरस होता है है इक होता है इन फ्री एक होता है सब अपनेbracht में जो है आपको डेंगू भैलाने के लिए self-sufficient है कोई भी प्रकार का जो है वारस आपके सरी में इसे तो आपको जो है डेंगू हो जाएगा डेंगू के भी कुछ है क्या क्या हो रहा है क्यों हो रहा है यह तमम चीजें हम आपको बताते चलेंगे तो दिए सबसे पहला चीज यह है कि आपको सड़ी जैसे आपको डेंगू हो गया उसके बाद आपका फीवर बढ़ेगा ठीक है आपको बुखार जो है बहुत तेज आ जाता है दोस्व नहीं 102 डिगरी से लेकि 104 डिगरी तक आपको बुखार सकता है तो यह चीज आपको याद आखने जैसे आपको डेंग आपके सड़ी में तिब्र बुखार हो जाएगी यह एक मात्रलक्षण है ऐसा भी जरूरी नहीं आपको बुखार हो ही ठीक है लेकिन यद्यापको बुखार हो रहा है और continuously जो है होते हैं आपका सरीर तप रहा है तो आपको जो है नजदिकी स्वास्त के नरे जाना चाहिए दूसरा देखिए कि और कुछ नियम है आपके सरीर में जो है आपके सरी में लएगा कि हमारा सर जो है य自ол ai होगा ओन्हेंगा यह सब द५खेता बहुत ज्यादा ठीक है sub即 है ने मुसल्स पन भी होता है आपको मसल्स में या होते हैं तीसरा अगे जबा सुरीज पर डेंगो की हैं, आपको जो है, कोई भी चीज खाने में अच्छा ने लिए आपको सरीर का स्वाद मर जाएगा, टेस्ट जो है, खतम हो जाएगा, आपको अच्छ नहीं लेगा, डैपको अभी हो सकता है, ऐसे सीचिस्योसन में, आपको गंटिंडेंसली वहां बॉमेटिंग ट कि अनवी икс हो सकता है यह में यहाँ डेंगों की लरी के घाश को आपको होते हैं तो सक्री ओ जाइए और आँंख के नीचे यह वाला जो परस्ट नै इसके नीचे यह दी आपको तरद होड estás तो वह देंगों का लक्षन हो सकता है इस तरह में से कोई भी लक्षन यदि आपको होता है तो नजदी की स्वास्त के अवस्य जाएए और प्रात्मिक उप्चार लीजे तो आंक के नीचे यदि दर्द हो रहा है तो यह किसका लक्षन है डेंगू का लक्षन है आपका सरीर जो है पूरी तरह से थका वहा फिल करेगा ठीक है इतना सरीर आपका थका फिल करेगा का कोई भी काम करने में कटने अगे होगी डेली सरी पूरा थका हुआ महसूस करेगा अच्छा दिखिए एक चीज आपको यह भी याद रखना कि बहुत जड़ागा आप हुआ पहले रहती है कि सुवा दिन के टाइम में ही मच्छर करता है तब ही जो है डिंग होता है ऐसी कोई बात नहीं है ठीक है मादा एंडिज के काटने आपका वाइरस होता है ठीक है मादा एंडिज के चार अलग-अलग स्टेनियां होती है जो कि आपके सरी के अंदर वाइरस में और उसमें से वी आई और d-i-n-v-1 d-i-n-v-2 d-i-n-v-3 d-i-n-v-4 यह चार तरह का वाइरस जो है न सरी के अंदर जाता है और देखिए कुछ-कुछ जो है बहुत ज्यादा highly effective होता है कुछ कम होता है कुछ जो है एक दूजरी में ठीक हो जाता है ठीक है लेकिन यह चारो के चारो जो है आपके सरीर में बुखार लाने या इस तरह के परिसानी headache होना जीहाद मदाना उल्टी होना ठीक चित्ते हो जाना यह सब तमाम तरह के चीजों के सब्वब्र दूसरा मचर काटेगा आपको और हो किसी को करड़ेगा दूसको नहीं होगा सबी मचर के काटने nisra ndry group का मचर और इसके सरीर में जो है वायरैस नहीं भी यह सारे मचर के काटने से अपको नहीं होता है मापको बता ajen वाया जो specific Indiege-matchan में भी कुछ-कुछ ही ऐसे प्रजाती है तीन-चार प्रकार का जिसके शरीर में यह वाइरस पाया जाता है ठीक है और कुछ-कुछ वाइरस ही इसमें जिसे चार तरह के जो है वाइरस जो है खतरनाक है और जिस चार मतलब यह चारों अलग-अलग तरह के प्रजाती पाये जाते हैं सभी Indie-geat काटने से नहीं हुआ लेकिन हां इस चारों में से भी ऐसा हो सकता है जिसके भी काटने से नहीं हुआ उसके सरीर में पूरा वाइरस नहीं है फिर भी यह आपको काट लिया तो कोई नुक्सान नहीं हुआ यदि आप पहले से डेंगू संक्रमित फिर आपको यदि काट लिया तो यह आपके सरीर से ही कुछ वाइरस अपने सरीर में इंसर्ट कर लेगा और यह जब दुबारा किसी को काटेगा तो इसको भी डेंगू हो जाएगा कि अगला सिच्वेशन देखिए कि डेंगू जो है इसको तीन कटेगडी में माटा गया है ठीक है क्लासिक है मेर है जिक और सॉक सिंड्रोम सॉक सिंड्रोम क्या होता है कि इसमें आदमी डर जाता है बहुत हुए आप बचेंगे नहीं बचेंगे इतना सरीर काम ने कर रहा है यह हो गया वो गया आदमी पूरी तरह से घब रा जाता है टो यह वह थोड़़ा सा panic सचीयोशन हो जाता है लेकिन इसमें घब रहने बात नहीं इसमें आदमी जल्दी ही सचब्र कड़ Susp दीरे-दीरे करके बढ़ता है ठीक है लेकिन इसमें क्या होता है सांस उस लेने में कभी-कभी फुलने लगता है दम फुलने लगता है तो सॉक सींड्रोम होता है अंदर से बहुत ज़्यादा आदमी डर जाता है ऐसे सब दम फुलने लगता है ठीक है यह सिच्योशन ज्याद इस situation से मेरे जानने वाले हैं जो की अभी जूजड़े हैं तो यह तीसा situation है उसे shocking syndrome situation कहेंगे तो shocking syndrome situation में क्या हो जाएता है कि आदमी का same to same पहुंचो लक्षन तो आएगा बुखार होगा ठीक है खाने में कोई चीज अच्छा नहीं लेगेगा जी मिचलाएगा उल्टी करने का मन कड़ेगा और सरदर्द होगा जोएंट्स में पहन होगे यह सब जगह जो है दर्द होगा ठीक है यह तमम तरह के और वाला सिच्छेशन धहोडा सा खतरनाव सिच्छेशन है इसमें प्राइट लेट यह दो बार इस तरह से डॉन होता है इसमें रेट सिच्छेशन में लोग मड़ते हैं और मड़ने का कारण सिर्फ और सिर्फ जो है यही है कि आप सही से treatment नहीं ले रहे हैं डॉक्टर की सला को नहीं मान रहे हैं आप अपनी मनमानी कर रहे हैं और जो जो इसमें आपको उपचार बताया जा रहा है उस उपचार को नहीं कर रहे हैं ठीक है या सही समय पे उसको पता नहीं चलता ह तो आप लक्षन को पाचान यह सही तरह से पता किजिए situation जो है बहुत ही critical नहीं होगी और आप बहुत जल्दी recover कर जाईगा तो इस situation में क्या होता है आपको बुखार होगा आपके सडीर में दर्द होगी ठीक है और जो है आपको दस्ता सकते है डैरियाज आप हो सकती है यह स situation जो है ना पैनिक है दूसरा वाला situation इस situation में भी same to same वही सारा चीज होता है ठीक है कि आपको सरदर्द करेगा बुखार बहुत तेज हो जाएगा ज्वेंट्स में पैन होगे मसल्स दर्द करने लेगा उल्टी करने का मन करेगा खाया पिया नहीं जाएगा कोई भी चीज सा साथ ही साथ इसमें क्या होता है कि आपके सरीड के अंदर से ब्लड निकलने लगता है ठीक है ब्लड नाक से आपका ब्लड निकलने लगएगा मूसे उल्टी के साथ ब्लड हो जाए सकता है यूरीन के साथ आपका ब्लड निकल सकता है यानि कि आपके पैसाब के साथ क्या हो तो क्लासिक में दगे क्या होता है कि हाई फीवर हो गया पैन हो गया हो गया मसल्स हो गया नॉर्मल सा चीज है क्लासिक ठीक ठाक है इसका रिकवरिंग जल्दी हो जाता है तो क्लासिक सिच्योशन यह पहला सिच्योशन हो गया इसको आपको बता दिया है यह दूसरा में क्या होगा को एबनॉर्मल पैन होगा मतलब की सरीर आपको पूरी तरह से जो है दुखेगा ठीक है दूसरा आपको क्या होगा भूमेटिंग टेंडेंसी बार-बार होगी उल्टी होगा उल्टी के साथ साथ जैसे ब्लेडिंग वगर है सब हो सकता है ठीक है नाक से खून सबके मादियम से बहुत ज़्यादा ब्लेड निकल जाएगा और आपको सरीर को पूरी तरह से कमजूर कर देगा ठीक है यह वहला सिच्योशन में क्या होता है प्लेटलेट्स जादा डॉन होते जाता है होते जाता है ठीक है और बहुत ही क्रिटिकली जो है इसमें इसमें नुक्सान सरीर को कम होता है डर अंदर से बहुत जबादा लगता है का बचेंगे नहीं बचेंगे इस तरह का फिर हो जाता है तो SOKING SYNDROME से इसको बोला जते है रिषट रेषटर नहीं आपको च्छटर पटर मच आ रहाराएंगा ठीक है एक जिखा की से बात करने कामन नहीं करेगा किसी कोई भी चीज़ खाने बीने कामन नहीं करेगा ठीक है और आपको जो है कफ के अब एक वर्ड आता है प्लेटलेट्स काता है प्लेटलेट्स डॉन हो गया प्लेटलेट्स चरहना है पून चरहना है यह होता क्या है तो प्लेटलेट्स होता है हमारे इम्मुनिटी को यह रोग रोदग चमता हो उसको बराने का काम करता है ठीक है उसे हम लोग प्लेटलेट् उप्योगी चीज होता है यह इसका डॉन होना यानि शरीर में यह प्लेटलेट्स नहीं है तो रोग रोदक चमता जो है यह जो इम्म्यूनिटी को बिल्ड करता है उसको पावर बुस्टिंग का काम करता है वह आपके सरीर से समझे कम हो रहा है ठीक है और देंगू उसी को तो सरीर क्या होता है कि और भी ज्यादा सुस्ट पर जाता है तो प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए या प्लेटलेट्स नहीं हो रहा है तो उसके लिए क्या करना चाहिए यह समझ यह ठीक है तो पपीता का पत्ता जो होता है बहुत ही जादा यू होता है ठीक है तो यह वाला पत्ता था कि पीश के पीना बहुत ही क्रिटिकल है ठीक है एक डम वेकार सा लगता देश्ट या कड़वा को अलगते है तो आप इसे कड सकते हैं ठीक है इससे उबालके पानी एसके पसे पानी मिलाए कर नार का न ओप sturdy तो यह आपको पीने से क्या होगा कि वह स्कोए सब ऐसे कि आपका प्लेटल लाग घट के करेगा ठीक क्योंकि इसका स्वाथ थोड़ा करबारत है ज्यादा पीने के बाद भूमेटिंग हो सकता है भूमेटिंग होने के बाद आपके सरीर से बहुत सरा पानी और निकल जाएगा आप पानी पी सकते हैं तो ज्यादा पानी पी जी ठीक है सरीर में इंसर्ट करके करके आपको फानी चाहा來到 होगां यह vic यह तो दायरेक्ट पौनी पी पीघे तो पहने तो इसे डॉक्टरस पाइं देता हिं तो यह इसका पत्ता सब चाहर होगा कि आपका प्लेटलेट्स डॉन होना बंद हो जागा इससे प्लेटलेट्स बढ़ता नहीं है तो आपको यह सब पीने की भी जरूरत नहीं है प्लेटलेट्स को बढ़ाने का काम करता है और आपका प्लेटलेट्स जो है वह जैसे कि बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो क्या होगा डॉन होने चंपता इस्टेबल हो जाएगी तो इस्टेबल करने के लिए यह बहुत ही ज्यादा फायदे मंद है लगवक कता है तेरे पॉइंट पांच टाइम्स जो है इंक्रीज कर सकता है पपाया लीफ किसी भी सरी में इम्मुनिटी को कंट्रोल करने यह नहीं बनने की चंपता को अब देखिए उसके बाद का प्रोसेस यह क्या है करता है देंगुवाइरस इंडक्स ए लोग प्लेटलेस कॉंट बायर कि सब्सक्राइब करता है कि ज्यादा से ज्यादा प्रभाविद करता है तो मोनोसाइटस और मैक्रो सब्सक्राइब एडान पी जो सेल्स होता है तिक वोस्त में आपका इम्म्यूनिटी ज्टाधा बुश्ट रूरिये जरूड़ी है कहाप क्या वह पर शेंसक्राइब पर से पॉप्र पूश्टा थी है चलिए हम आपको बताते कि तो बहुत फायदेमंद होता है दूसरा जो सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है वह होता है बकडी का दूद यह आपके को भी कर्व में बढ़ाता है एकदम से जो है बुष्ट करता है तो सबसे पहला जरूर तो मिलना थोड़ा सब्सक्राइब हो जाता है उसका बकडी का दूद मिलना यह बहुत ही ज्यादा सुलब है तो इसको इसली आप करा सकते हैं बकडी का दूद दीजिए यह जो है आपकी इम्मिनिटी को बहुत अच्छा बुष्ट करेगा ठीक है यह गेलोग का बता है आपको बता है कि जैसे कि यह क्या करता है कि स्टेबल करने में हेल्प करता है ठीक है जब सिच्योशन ऐसा आजा कि उल्टी जैसा मन लगे कुछ भी स्वाद नहीं आए खाया पिया नहीं जा तो इस सीच्योशन में आप एक काम कर सकते हैं चूह है इसको आपका टेस्ट को जो है, विदार इफेक्टिव आपको टेस्ट लगे नहीं लेगे यह आपके सरीर में जो है यह आपका बॉड़ी आपको आलाओ करेगा पीने के लिए। अनार के साथ कोई समस्या आपको नहीं हुए थोड़ा सा कला नमक जीरा पॉर्ifically एट कि कोई भी फल खाते हैं उसमें कि आपका सरीर जैसे को खाईएगा कोई खास फड़क नहीं पड़ेगा उसमें कोई खास ज्यादा टेस्ट नहीं रहता है और अनार को भी आप नौर्मली खा सकते हैं यह सारा चीज जो है आपको कुछी नहीं भी खाने का मन कड़े उस सिच्योसन में भी आपका सरीर इसको ए वीडियो में क्या समझा कि क्या-क्या सिम्टम्स हैं सिम्टम्स क्या-क्या है आपके सरीर में जो है दर्द होगा सरदर्द करेगा बुखार तेज हो जाएगा जोड़ों में दर्द होगी बैक में पैन हो जाएगा और उल्टी करने का मवन करेगा सरीर जो है बुड़ा ठग ज़्यादतर आजकल देखते हैं मार्केट में कि डोलो 650 जो है यह बहुत ज़्यादा वर्क करता है यह निए पारासिटामोल है इसमें भी मिला रहता है तो पारासिटामोल जो है एक जो है अच्छा मेडिसीन है जो कि आपको इस सब सिच्वेशन में रिकमेंड किया जा सकता ह है डॉक्टर के द्वारे रिकमेंडेट है और जो मेडिसीन हम आपको बता है कि पापया का पत्ता गिलोग का पत्ता यह आपको जो इम्मुनिटी है उसको इस्टेबल करेगा ठीक है और बक्री का दूद और अनार का जूस जो है यह आपकी इम्मुनिटी को बुष्ट है यह सब जो है मांकि आप जो है रेगुलर टेस्ट कराते रहें जिससे आपको पता चलेगा का प्लेटल इस घट रहा है बर रहा है ठीक है यदि आपके आसपास सुबदाएं उपलब्द है और नहीं है तो आप अपने नजदी की स्वास्केन में भढ़ती हो सकते हैं हिए कि बिलो का रस यह क्या करता है कि फोई करते हैं इनगे के प्लस-प्लस करते हैं बढ़ादेता थे ठीक है अने का रश कुछ नहीं करता है बस यह क्या है औरере यह गयदी घट रहा है अगश्या दान होड़ा तो उसको यह रोग देगा ठीक है घिलोए का रस भी वही करता है बाइलेंसिंग का काम करता है आपकी इम्मुनिटी को रोग देता है यह सब कि डेंगू जो है उससे क्या-क्या खत्रा है उसके क्या-क्या लक्षन है और उसके क्या-क्या उपचार है उमीद करते हैं यह वीडियो जो है आपके आपके परिवार के लिए बहुत ही ज्यादा रही होगी यदि आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगती है और आपको चाहिए और किस category में हम आ रहे हैं डेंगों के तीन कटेगरी आपको बताया तीनों कटेगरी में से किस कटेगरी में आ रहे हैं और उसके अगॉर्डिंग जो है नजदी की स्वासके अंद में आपका सही से उपचार हो चलिए जाते जाते हैं आपको एक बार फिर से रिकेब करते हुए चले जाते हैं कि यदि आपके आस पर उसमें साब सफाई नहीं रहती है पानी का जल जमाव होता है तो वहां पर पाणी ठढ़ेगा बहुत दिन यदि दो दिन चार दिन पांत दिन पाने सड़ेगा और उसमें यह मच्छर में मादा-मधीं करत dil होता है और यह चार कटिकरी का इति कुवर्वadata सरदार्द करेगा और आपको तेज बुखार आएगी और ज़्यादा इस category में खत्रा नहीं है तो classic का recovery भी बहुत जल्दी हो जाता है तीसरा category है sock syndrome sock syndrome category में क्या होता है कि आदमी अंदर से डर जाता है क्योंकि उसका platelets दौन होता है मैलाओं के साथ ज़्यादा होता है तो sock syndrome होता है sock syndrome बहुत जल्दी ठीक हो जाता है घबराने वाली कोई बात नहीं है इसमें क्या होता है सांसुस लेने में दिक्कत होती है दम फुलने लगता है अंदर से मन बहुत ज़्यादा घबरा जाता है मन सोचता है कि हम जीएंगे बचेंगे कि नहीं कुछ हो नहीं जाय है हमको इस तरह की जो है भवनाय मन में उत्पन होने लगती है जिसके कारण प्लेटलेट डाउन होने के कारण ये सुभाबिक है और sock syndrome तिसरा जो घटना है उसमें प्लेटलेट जल्दी ही stable हो जाता है सड़ भी दर्द करेगा बदन में जोड़ों में तकलीफ होगी मसल्स जोइन्पेंट तो बहुत जादा हो गई होगा उसके साथ साथ जगह जगह आपको धबा धबा आ जाएगा साथ ही साथ आपको वोमेटिंग टेंडेंसी बार बार बनेगी और बमेटिंग के साथ साथ आपको नाक से मुझ से खून भी जा सकता है यहां तक ही मजपिसाब के रास्ते से भी आपको खून निकलना चालू हो जाएगा जो कि बहुत नहीं खराब सिच्चूसन होता है क्योंकि इम्मुनिटी आपका डॉन हुआ रहाता है प्लेटलेश डॉन होता है तो वह सिच्चूसन में जो है आप हमेशा जो है नजदी की स्वास के अंदर में चता सिग्र जाएं डॉक्टर के सलाह से ही कोई भी चीज करें प्रात्मिक उप्चार में हम आपको बता है यदि आपको बुखारा आ जा रहा है ठीक है इस तरह का आपको कोई भी चीज समझ में आ रहा है यदि आपको लग रहा है तो डॉक्टर की तरफ से रिकमेंडेड है कि आप पारासिटामोल जो है एक्सेंट्रिक दबाई है इसे बहुत कम जोड़ी बड़ते जाडि यह बड़ते जारी है प्लेटलिस्ट कंटिन्यु डॉण होड़ा रह तो डॉन को रोकने केलिए है ठीक है इससे बढ़ता नहीं है इम्मीर्टी बार बार इसको नहीं पिलाना है एक बार दो बार पिलांगगे है यह अपना काम कर और भी बहुत सारे फल जो भी आपको सिजनेबल फल अबलेबल है वो ज्यादा ज्यादा खिला ये फल हर फल में प्लेटलेट्स होता है हर फल में प्लेटलेट्स होता है और प्लेटलेट्स सरीर को एनरजी देगा तो इस प्रकार से जो है आज के इस वीडियो में हमने डेंग करेंग दो करने दो बाज दो कि अजड़ा है